वंदे मातरम, जय भारत। भाई राजीव दीक्षित अमर रहे, जय बाबा जयराम दास। आज का ये वीडियो विशेष रूप से जिनके परिवार में कैंसर का रोगी है या जो चाहते हैं कि जिनको कभी कैंसर ना हो, उनको खाने पीने को लेके बड़े प्रसन्न होते हैं, उस विषय में ये वीडियो है। तो शुरुआत करते हैं खाने पीने से। सबसे पहले बारी आती है भोजन की। तो भोजन में अन्न को लेके कैंसर के रोगी को अन्न बिल्कुल नहीं खाना है। अन्न के रूप में वो क्या क्या खा सकता है वो मैं बताता हूँ। सबसे पहले वो खा सकता है मूंग, मूंग का आटा पीस के खा सकता है, सिंगाड़े का आटा खा सकता है, कुट्टू का आटा खा सकता है। इसके अलावा मिलेट्स, पांच प्रकार के मिलेट्स हैं, उन्हें अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग नाम से बोला जाता है। जैसे उत्तराखंड में मडवा बोला जाता है, रागी बोला जाता है, ये सभी वो खा सकते हैं। अन्न के बाद बारी आती है सब्जी की। सभी प्रकार की सब्जियां, हरी सब्जियां जितनी भी है सभी को खा सकते हैं। आलू को थोड़ा कम मात्रा में लेना है और बाकी सारी सब्जियां वो खा सकते हैं। एक सुरक्षा के रूप में जितनी भी सब्जियां हैं उनको एक बार, क्योंकि बाज़ार में जो भी सब्जियां उपलब्ध हैं उनमें केमिकल का इस्तेमाल होता है, तो गर्म पानी से उन्हें साफ़ कर लें या गोमूत्र उपलब्ध है तो गोमूत्र से साफ़ कर लें तो बहुत अच्छा है। अब सब्जियों में विशेष रूप से अगर सलाद के रूप में आप जितना ज़्यादा कच्ची सब्जियां खाएंगे, जैसे खीरा है, गाजर है, मूली है, आपका सलगम है, चकुंदर है, और घिया अगर कच्ची खा सकते हैं तो बहुत उत्तम है। पत्ता गोभी बहुत ही उत्तम है क्योंकि ये क्षारीय है और कैंसर रोगी का जो शरीर है वो एसिडिक हो जाता है, तो शरीर को क्षारीय करना होता है तो पत्ता गोभी खा सकते हैं। इसके बाद सवाल आता है फलों का। कैंसर रोगी सभी प्रकार के फल खा सकते हैं। अगर कैंसर रोगी फल और कच्ची सब्जियों पर रहे तो जो बीमारी आठ नौ महीने में कटती है वही बीमारी चार से पाँच महीने में भी ख़त्म हो सकती है। तो सभी प्रकार के फल खा सकते हैं। जो मौसमी फल हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा खाने हैं। बस ध्यान ये रखना है कि बिना केमिकल के जो फल बाज़ार में उपलब्ध है वो ज़्यादा अच्छे हैं। जैसे उदाहरण के लिए अमरूद पे केमिकल का प्रयोग नहीं होता ना पकाने के लिए, तो अमरूद ज़्यादा से ज़्यादा खाएं। अनार केमिकल रहित है बाज़ार में, ज़्यादा से ज़्यादा खाएं। इस समय बेर आ रखा है बड़े साइज़ का, जिसे बागू बेर कहते हैं, छोटा बेर भी खा सकते हैं। उसके अलावा नाशपाती बहुत अच्छा है, पपीता बहुत अच्छा है, अगर घर पे पका हुआ पपीता हो, कच्चा बाज़ार से ख़रीद लेके, क्योंकि बाज़ार में कार्बाइड से पकाया जाता है, फिर भी अगर उपलब्ध ना है तो खा सकते हैं। केला खा सकते हैं। अंगूर बहुत अच्छा है, विशेष रूप से जो हमारा देसी अंगूर है जिसके अंदर बड़े साइज़ का पहले बीज आता था, क्योंकि अंगूर का जो बीज है वो कैंसर को रोकने में बहुत सहायक है। उसके बाद संतरा खा सकता है, कीनू खा सकता है, चीकू खा सकता है, सभी प्रकार के फल खा सकता है। एक सीताफल है जो उत्तराखंड के एरिया में होता है, जो कैंसर को रोकने में बहुत सहायक है, उसके भी ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में वो खाएं।
तो सभी प्रकार के फल खा सकते हैं। बहुत ज़्यादा खट्टा फल है तो उसको थोड़ा कम मात्रा में ले, या खट्टे फल का अगर जूस ले रहे हैं तो उसके अंदर देसी खांड का प्रयोग करें, चीनी का बिल्कुल प्रयोग ना करें, ठीक है। फलों के बाद बारी आती है ड्राई फ्रूट्स की। ड्राई फ्रूट्स में कैंसर के रोगी के लिए सबसे अच्छा जो है वो है किशमिश। उसके बाद अंजीर बहुत अच्छा है, एप्रीकोट जिसे हम खुबानी कहते हैं वो बहुत ही उत्तम है। उसके बाद बादाम बहुत अच्छा है, अखरोट बहुत अच्छा है, वो रोगी खा सकता है। तिल कैंसर रोगी के लिए अमृत है, तिल का सेवन करें, विशेष रूप से काले तिल का, सफ़ेद तिल का भी। अलसी 50 ग्राम डेली अगर कैंसर रोगी खाए तो उसके लिए अमृत का काम करेगी। उसके बाद बारी आती है दूध और दूध से बने हुए उत्पाद। अगर शुद्ध भारतीय नस्ल है, देसी नस्ल है, तो उसका दूध अमृत है, दूध का प्रयोग कर सकते हैं, उससे बनी हुई लस्सी का प्रयोग कर सकते हैं, दही का प्रयोग कर सकते हैं, घी का प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन देसी गाय के अतिरिक्त किसी भी अन्य जीव के दूध का प्रयोग नहीं कर सकते। हाँ, जंगल में चरने वाली अगर बकरी है तो उसके दूध का प्रयोग किया जा सकता है। दूध के बाद खाने के लिए जो कैंसर रोगी के लिए जो इन जितनी भी चीज़ें हमने बताई उनमें से जो सबसे अच्छा है वो है इन पेड़ों के पत्ते। विशेष रूप से क्योंकि आज लालच के चलते हुए सभी फलों में, सब्जियों में ज़्यादा से ज़्यादा केमिकलों का इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन जो पेड़ पौधे हैं, विशेष रूप से शीशम का पौधा, सहजन का पौधा, पीपल का, बड़ का, आपका अर्जुन का, सदाबहार का, गिलोय के पत्ते, ये सब कैंसर को रोकने में सबसे ज़्यादा सहायक है। उसके अलावा रोगी रोज़ाना अगर गिलोय, आंवला और एलोवेरा का जूस ताज़ा बना के घर पे ले, बहुत अच्छा है। इस समय सर्दी का सीज़न है, गेहूं लगभग लगभग गेहूं और जौ हर जगह खड़ा है, तो जौ का और गेहूं का ज्वारा कैंसर रोगी के लिए अमृत है। लंबे समय तक उसे कैसे चलाया जाए, इस समय आप काट के उसे छाँव में सुखा लें, सुखा के उसे पाउडर बना लें, उसे आप साल भर प्रयोग कर सकते हैं। इसी के अलावा बथुआ कैंसर रोगी के लिए अमृत है, अभी इस समय खाएं और आगे के लिए छाँव में सुखा के रख लें। साटी जिसे पुनर्नवा कहते हैं, जो कैंसर की सबसे अच्छी औषधि है, उसको भी साटी के सीजन में ज़्यादा से ज़्यादा खाएं और सुखा के रख सकते हैं। लहसुन अगर भोजन करने के बाद एक या दो कली लहसुन की खाई जाए तो कैंसर रोगी के लिए अमृत का काम करती हैं। ज़्यादा से ज़्यादा लहसुन का प्रयोग किया जाए। कच्ची हल्दी, अदरक दूध में निरंतर डाल के अगर पी जाए तो ये कैंसर रोगी के लिए बहुत अच्छी है। इसके अलावा भी आपके मन में जो भी प्रश्न हो आप वीडियो में मैसेज कर सकते हैं। वंदे मातरम, जय भारत। भाई राजीव दीक्षित अमर रहे।